हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ पिज़्ज़ा बाइट की रेसिपी। पिज़्ज़ा किसे नहीं पसंद है, पिज़्ज़ा तो सबको पसंद आता है। तो चलिए आज बनाते हैं paneer pizza bites Arabian style में। सबसे पहले हम डो बना लेंगे। डो के लिए plain flour लिया है 2 कप्स मैदा, dry yeast 1.5 teaspoon, salt half teaspoon, sugar 1.5 teaspoon, olive oil 1 tablespoon. आप रेगुलर ऑयल भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा नीम गर्म पानी। देखिए मैंने डो बना के तैयार कर लिया है। अभी इसमें हाफ टी स्पून जितना ऑलिव ऑयल डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं अच्छी तरह से मैंने नीट कर लिया है। अभी इसको कवर करके 1 आवर तक हम साइड पे रेस्ट के लिए रखेंगे। अगर वेदर कोल्ड है तो 2 से 3 आवर्स तक रखना है। अभी एक पैन लीजिए, पैन में 1 टेबलस्पून जितना ऑलिव ऑयल डालेंगे। आप रेगुलर कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं। 2 टेबलस्पून जितना चॉप किया हुआ प्याज लेंगे। अच्छे से सोटे करते हुए पका लीजिए मीडियम फ्लेम पे, जब तक इसका ट्रांसपेरेंट कलर नहीं आ जाता। अभी हम ऐड करेंगे green capsicum 2 tablespoon, red capsicum 2 tablespoon, yellow capsicum 2 tablespoon. अच्छे से मिक्स कर लीजिए, सोटे कर लीजिए मीडियम फ्लेम पे। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। पनीर लिया है हाफ कप, इसको मैंने छोटे से क्यूब्स में कट कर लिया है। इसको भी सोटे करते हुए पका लेंगे हम। अभी हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जितना Salt, नमक डालना है हाफ टी स्पून, ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून। अच्छे से मिक्स कर लीजिए मीडियम फ्लेम पे। सब्ज़ी को ज़्यादा नहीं पकाना है हमको। Soya sauce 1 teaspoon, hot sauce half teaspoon. अगर आपके पास Hot sauce नहीं है तो आप चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। Tomato ketchup 1 टीस्पून। अच्छे से मिक्स करते हुए पका लीजिए 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। Black pepper powder half teaspoon, कुटा हुआ काली मिर्च है ये। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए ये तैयार हो चुका है। तो अभी हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। मैंने काउंटर पे थोड़ा मैदा डस्ट कर लिया है पहले से ही। देखिए डो भी फॉर्मेट हो चुका है। तो अभी हम अच्छे से इसके अंदर का गैस निकालेंगे। अच्छे से हाथ की मदद से इसे गूनिए।
अच्छी तरह से गूंदना है हमको। देखिए मैंने हाफ कट कर लिया है, तो हाफ में अभी हम छोटे-छोटे बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं आपको साइज़ कितना चाहिए, आप उतना साइज़ रख सकते हैं डो का। अभी हम इसको बेल लेंगे रोलर पिन की मदद से। अच्छे से बेल लीजिए, चपाती चपाती जैसे बनाते हैं हम ऐसे ही सेम बेलना है। शेप ख़राब हो जाएगा, राउंड नहीं आ रहा है तो टेंशन मत लीजिए, क्योंकि शेप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमें बस चपाती जितना बेल लेना है। तो अभी हम कॉर्नर से कट कर लेंगे चारों तरफ। हम नाइफ़ की मदद से चार कट्स लगा लेंगे अपोजिट डायरेक्शंस में। अभी हम हाफ टी स्पून जितना ऐड करेंगे Pizza sauce, अच्छे से लगा लीजिए। अभी हम Mozzarella cheese ऐड करेंगे, थोड़ा Oregano डालेंगे, थोड़ा chilli flakes, red chilli flakes है ये। अभी हम पनीर ऐड करेंगे वन टे वन टेबल स्पून जितना। अभी हमको अच्छे से शेप देते हुए राउंड से फोल्ड कर लेना है, अपोजिट डायरेक्शन से फोल्ड करना है। आप देख सकते हैं फ्लावर का शेप देना है। इस तरह हमारा पहला शेप रेडी हो गया है। तो अभी हम इसको एक प्लेट में रख लेंगे। प्लेट में रखने से पहले थोड़ा उसमें मैदा डस्ट कर लीजिए। देखिए इस तरह, फिर इसके ऊपर रखिए वरना ये चिपक सकता है। अभी हम सेकेंड शेप तैयार कर लेंगे। सबसे पहले हम ऐड करेंगे Pizza sauce वन टीस्पून जितना। सेम प्रोसेस है, कुछ चेंजेस नहीं है। तो अभी हम कट कर लेंगे। एट कट डाली है मैंने Mozzarella cheese. तो अभी हम थोड़ा Oregano डालेंगे, थोड़ा चिली फ्लेक्स, Paneer stuffing डालेंगे वन टीस्पून जितना। तो अभी इसे अच्छे से हम फोल्ड कर लेंगे। देखिए अब ऑपोजिट डायरेक्शन में हमको फोल्ड करना है। अच्छे से फोल्ड कर लीजिए, शेप देते हुए, फ्लावर का शेप देते हुए फोल्ड कर लीजिए। इस तरह दूसरा डिज़ाइन भी तैयार हो चुका है। अभी हम चलते हैं तीसरे डिज़ाइन की तरफ। मैंने दो डो को एक बार चपाती जितना बेल लिया है दोनों को। तो उसमें हम अप्लाई करेंगे थोड़ा Pizza sauce. तो फिर वन टेबल स्पून जितना stuffing डालेंगे पनीर वाला। अभी हम ऊपर से थोड़ा Mozzarella cheese डाल लेंगे।
अभी थोड़ा चिल्ली फ्लेक्स और थोड़ा Oregano. अभी हम थोड़ा पानी से कॉर्नर्स पे अप्लाई कर लेंगे ताकि हमारा डो अच्छी तरह से चिपक जाए और जो भी stuffing किया है चीज़ है वो बाहर ना निकले बेक करने के टाइम। देखिए अभी दूसरा डो को अच्छे से कवर करते हुए डालिए और हल्के से प्रेस कीजिए। अभी हम फोक की मदद से प्रेस कर लेंगे ताकि इससे अच्छा डिज़ाइन भी आ जाएगा और अच्छे से प्रेस भी हो जाएगा। इस तरह हमारा तीसरा डिज़ाइन भी रेडी हो चुका है। तो अभी हम इसको डायरेक्ट बेकिंग ट्रे में रख लेंगे। देखिए मैंने बेकिंग ट्रे को ऑलरेडी ग्रीस किया हुआ है बटर से और पार्चमेंट पेपर भी डाला है। अभी हम मिल्क वॉश कर लेंगे अच्छे से ताकि इसका कलर बहुत अच्छा आता है बेक होने के बाद मिल्क वॉश करने से। अभी हम थोड़ा सेसमी सीड्स डालेंगे, वाइट तिल है ये ऑप्शनल है। मैंने ओवन को ऑलरेडी 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था। अभी हम बेकिंग ट्रे रखेंगे और बेक करेंगे 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे 20 मिनट के लिए। देखिए बेक हो चुके हैं। तो अभी हम Pizza bites निकालेंगे बाहर। देखिए कितना अच्छा कलर आया और अच्छी तरह से बेक भी हो चुका है। आप इस रेसिपी को आने वाले रमज़ान मेन्यू में ज़रूर ऐड कीजिए और मेरे को कमेंट में बताइए कि कैसे बना था। अगर मेरा रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.